तो ये हमारे पास आ गया है boat airdopes 111। तो यहाँ पे जल्दी से इसको अनबॉक्स करते हैं। और यहाँ पे गाइस मैंने जो है इसे ऑर्डर कर लिया था अमेजोन से। 111 और 181 को जो है साथ में यहाँ पे ऑर्डर किया था मैंने, तो इसलिए यहाँ पे गाइस आप अमेजोन का पैकेज नहीं देख पा रहे, क्योंकि यहाँ पे जो है 181 का जो Unboxing था उसमें मैंने जो है आपको अमेजोन का पैकेज दिखा दिया, उसी में जो है इन्होंने दोनों को सेंड कर दिया था। बॉक्स ओपन कर दिया। सबसे पहले जो है आपको earbuds देखने को मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। इसको रखते हैं थोड़ी देर के लिए साइड में। अंदर आपको जो है काफ़ी सारे डॉक्यूमेंटेशन देखने को मिलते हैं, यूज़र मैनुअल है, इनका यूज़र पैम्फलेट है, साथ में यहाँ पे जो है एफ ए क्यू कार्ड है, साथ में 1 ईयर वारंटी कार्ड और एक यहाँ पे एक्स्ट्रा कोई कार्ड दिया हुआ है। साथ में इनका जो है एक boat हेड का स्टिकर भी देखने को मिल जाता है। एक्स्ट्रा ईयर टिप्स दिए गए हैं जो कि काफ़ी बढ़िया क्वालिटी के होते हैं। साथ में यहाँ पे यूएसबी टाइप सी का केबल दिया गया है जो कि काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का लग रहा है। तो ये है boat airdopes 111। यहाँ पे आप देख सकते हैं boat का बड़ा सा लोगो दिया गया है। यहाँ पे आपको जो है ग्लॉसी फिनिश देखने को मिलता है, काफ़ी ज़्यादा डस्ट मैग्नेट है और काफ़ी जल्दी जो है यहाँ पे फिंगरप्रिंट्स चिपक जाते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे इसको ओपन करते ही आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया तरीके से आपको earbuds रखे हुए मिलेंगे। हालांकि मुझे जो है डिज़ाइन में एक चीज़ यहाँ पे ख़राब लगी है कि काफ़ी ज़्यादा मोटा है ये, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा मोटा है। यहाँ पे जो है इसको पॉकेट में फिट करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका थिकनेस जो है वो बहुत ही ज़्यादा है। नीचे की तरफ जो है आपको यूएसबी टाइप सी का पोर्ट मिलता है। यहाँ पे एक एलईडी इंडिकेटर दिया गया है। साथ में यहाँ पे जो है ये हिंज की बात करूँ तो हिंज जो है वो उतनी अच्छी क्वालिटी का मुझे नहीं लग रहा है, थोड़ा सा यहाँ पे वॉबल कर रहा है। तो गाइस हिंज जो है वो उतनी अच्छी क्वालिटी का नहीं लग रहा है मुझे। ओवरऑल वहीं पे अगर मैं बात करूँ प्लास्टिक की क्वालिटी की, तो प्लास्टिक का क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, ग्लॉसी फिनिश दिया गया है, काफ़ी जल्दी जो है यहाँ पे स्क्रैचेस वगैरह आ जाएंगे। earbuds की बात करूँ तो आपको यहाँ पे जो है वही चीप एलईडी लाइट्स देखने को मिलते हैं। इसके ऊपर यहाँ पे जो है आपको रेड एंड ब्लू कलर का एलईडी लाइट्स देखने को मिलते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा चीप लगते हैं देखने में। नीचे की तरफ आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो है एप्पल लाइक चार्जिंग डिज़ाइन देखने को मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है देखने में। और गाइज यहाँ पे जो है यहाँ पे भी आपको ग्लॉसी फिनिश देखने को मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और ओवरऑल शेप भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे ये किससे कॉपी करा है। जल्दी से इसको पहन करके देख लेते हैं कैसी फिटिंग आती है। ओके, फिटिंग यहाँ पे सही है, बट गाइज यहाँ पे जो है उतना कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा कि यहाँ पे जो है मैं इसको आपको जिम के लिए रिकमेंड कर सकूँ। तो गाइज डेफिनेटली ये जो है जिम के लिए रिकमेंडेड नहीं रहेगा, बट अगर आप नॉर्मल योगा वगैरह करते हैं तो उसके लिए यहाँ पे डेफिनेटली आप इसे पहन सकते हैं। इसमें आपको ब्लूटूथ 5.1 देखने को मिलता है। जल्दी से इसको कनेक्ट करते हैं Phone के साथ। यहाँ पे आपको सिंपली अपने Phone में जाना है, ब्लूटूथ ऑन कर लेना है और यहाँ पे जो है लिड ओपन करना है। लिड देखते हैं लिड ओपन करने के बाद क्या यहाँ पे ये आता है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं airdopes 111 के नाम से आ चुका है। मैं यहाँ पे पेयर कर लेता हूँ। पेयरिंग हो चुकी है गाइज। अब देख लेते हैं कि यहाँ पे ये सेकंड टाइम कनेक्ट कितने फास्ट होगा। तो यहाँ पे मैं जो है लिड को बंद कर देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है डिस्कनेक्ट हो चुका है। अब लिड को ओपन कर लेते हैं। तो इसको जो है कनेक्ट होने में 5 सेकंड्स का टाइम लग गया। तो डेफिनेटली इसकी कनेक्टिविटी जो है वो थोड़ी सी स्लो है। यहाँ पे आउट ऑफ the box आपको यहाँ पे 100% बैटरी देखने को मिलता है। अगर इसके सेटिंग्स के अंदर चलते हैं तो आपको यहाँ पे कोई भी तरीके का एच डी ऑडियो देखने को नहीं मिलता। तो डेफिनेटली आपको जो है इसमें एस बी सी का कोडेक दिया गया है, तो आपको यहाँ पे जो है ऑडियो की क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं आएगी। हालांकि आपको इसमें थर्टीन एम एम के ड्राइवर्स दिए गए हैं। जल्दी से इसमें कुछ गाने वगैरह सुन लेता हूँ। तो ओवरऑल जो है मैंने इसमें काफ़ी सारे गाने सुने, मुझे जो है इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी है, बेस की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा सही है। यहाँ पे जो है आपको ट्रेबल्स थोड़े दबे दबे हुए से देखने को मिलते हैं, बट गाइज यहाँ पे जो साउंड की क्वालिटी है वो सही है। नॉर्मल कैजुअल म्यूजिक सुनने के लिए काफ़ी सही है। मूवीज़ वगैरह देखने के लिए थोड़ा सा यहाँ पे मैं उतना रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि डिटेल थोड़ा सा कम है, शार्पनेस थोड़ा सा कम है साउंड क्वालिटी में। तो यहाँ पे ओवरऑल जो है साउंड क्वालिटी ठीक ठाक है मैं कहना चाहूँगा। इसके जगह पे भी आपको जो है काफ़ी सारे और tws देखने को मिलते हैं जिनमें आपको इससे ज़्यादा अच्छी साउंड क्वालिटी मिल जाती है। माइक्रोफोन क्वालिटी की बात करूँ तो यहाँ पे आपको कोई भी तरीके का नॉइस कैंसिलेशन नहीं दिया गया है। जल्दी से इसको यहाँ पे जो है आपको मैं माइक्रोफोन सैंपल सुना देता हूँ, आउटडोर्स में भी और इंडोर्स में भी।
तो अभी अभी जो आवाज़ सुने वो यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है boat airdopes 111 के माइक्रोफोन से। यहाँ पे जो है इंडोर कंडीशंस में रिकॉर्ड हो रहा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे ऊपर जो है मैंने फैन ऑन रखा ताकि आप लोगों को पता चले कि कितना जो है ये नॉइज कैप्चर करता है, मेरा आवाज़ कैसे कैप्चर कर रहा है वो आप यहाँ पे सुन करके जज कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे फैन का आवाज़ कितना आ रहा है, मैं यहाँ पे डायरेक्ट फैन के नीचे खड़ा हूँ तो आपको यहाँ पे सुन करके जज करना है कितना फैन का आवाज़ आ रहा है, कितना मेरा आवाज़ आ रहा है, वो सब आप यहाँ पे सुन करके जज कर सकते हैं। और ये रहा आपके सामने आउटडोर सैंपल।
अभी जो अभी आवाज़ सुन रहे हैं boat airdopes 111 के माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रहा है और आप देख सकते हैं मैं आसपास खड़ा हूँ और मेरे आसपास गाड़ियाँ भी जा रही हैं और मैं यहाँ पे आवाज़ सुन के आप जज कर सकते हैं इसका माइक्रोफोन कैसी कैसी है और इसकी क्वालिटी भी कैसी है।
कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करूँ, यहाँ पे आपको एसैप चार्ज टेक्नोलॉजी दिया गया है। इसके अलावा यहाँ पे और कोई भी एक्स्ट्रा फीचर नहीं दिया गया है। यहाँ पे आपको जो है IPX की रेटिंग भी देखने को नहीं मिलती। ये चीज़ यहाँ पे मैंने पहली बार देखा है। boat की तरफ से यहाँ पे कोई ईयरबड आया है और उसमें IPX की रेटिंग नहीं है, ये चीज़ यहाँ पे मुझे थोड़ी सी अजीब लगी। तो, तो बारह सौ तेरह सौ रुपये के हिसाब से मैं जो है ये वाला ईयरबड उतना रिकमेंड नहीं करूँगा। एसैप चार्ज टेक्नोलॉजी कुछ इस प्रकार से काम करता है। अगर आप इसे पाँच मिनट तक चार्ज करते हैं तो आपको इसमें फोर्टी फाइव मिनट्स का जो है प्लेबैक टाइम देखने को मिलेगा। ओवरऑल जो है यहाँ पे मुझे लगता है एक्स्ट्रा फीचर थोड़े से और ज़्यादा होने चाहिए थे। बैटरी लाइफ की बात करूँ, सबसे पहले आपको यहाँ पे बैटरी क्वांटिटी बता देता हूँ। केस में आपको यहाँ पे थ्री फिफ्टी एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। साथ में यहाँ पे आपको जो है बड्स में फोर्टी एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बैटरी जो कैपेसिटी है वो सही दिया गया है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे जो है ट्वेंटी एट आवर्स का जो है बैटरी क्लेम करा गया है। इस प्राइस पॉइंट में मुझे सही लगता है इसका बैटरी लाइफ, बट थोड़ा सा और अच्छा हो सकता था। ओवरऑल जो है मुझे ये tws थोड़ा सा एवरेज टाइप लगा है। इसमें आपको IPX की रेटिंग तक देखने को नहीं मिलती, तो ये चीज़ मुझे थोड़ी सी ख़राब लगी है। IPX की रेटिंग जो है वो यहाँ पे होनी चाहिए थी। साथ में यहाँ पे जो है इसका केस जो है मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटा लगा है, तो यहाँ पे जो है आपको इसको पॉकेट में कैरी करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगा। ओवरऑल जो है डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी काफ़ी सही है, म्यूज़िक की क्वालिटी भी सही है, बट गाइज यहाँ पे जो है एक्स्ट्रा फीचर्स बहुत ही कम देखने को मिलते हैं और बैटरी बैकअप भी मुझे हल्की सी कम लगी है। ओवरऑल इतना ही था इस वीडियो में। अगर आपकी वीडियो अच्छा लगा तो नीचे लाइक बटन दबाना मत भूलिएगा और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।